नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम, हर हर महादेव। स्वागत है आप सबका हमारे प्रिय YouTube channel Shri Banke Bihari temple Vrindavan में। मित्रों, कलयुग के प्रभाव से विलुप्त हो रही हमारी संस्कृति, हमारे प्राचीन वैदिक ज्ञान और सनातन धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे द्वारा सांस्कृतिक ज्ञान के ऊपर, भगवत ज्ञान के ऊपर बनाए गए वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाकर आप अपनी संस्कृति के प्रचार प्रसार का अमृत तुल्य पुण्य लाभ उठा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो आइए मित्रों, देर न करते हुए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है नवरात्रि में माता दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए केवल करें सात चमत्कारी उपाय, होंगे साक्षात दर्शन। तो मित्रों, बने रहें वीडियो के अंत तक। आज हम आपको वैदिक दृष्टिकोण से एवं वैदिक धर्म ग्रंथों के आधार पर बताने वाले हैं कि नवरात्रि में कौन-कौन से वे सात चमत्कारी उपाय किए जाते हैं जिनसे माता की कृपा प्राप्त होती है, अर्थात कि माता दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। ऐसा कहना इसलिए उचित है मित्रों, क्योंकि पूर्ण रूप से यह प्रमाणिक है और बिल्कुल सत्य है कि हमारे सनातन धर्म में देवी भागवत महापुराण के आधार पर उल्लेखन मिलता है कि नवरात्रि पर्व हिंदू धर्म का सबसे बड़े पर्वों में से एक माना जाता है और इन दिनों कुछ उपाय आध्यात्मिक धर्म ग्रंथों में बताए गए हैं, जिसके द्वारा हम सभी उन उपायों को कर करके माता को प्रसन्न कर सकते हैं एवं आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, नवरात्रि का पावन पर्व माता दुर्गा के भक्तों के लिए बेहद खास होता है। नवरात्रि में नौ दिनों तक माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा आराधना और व्रत का विशेष महत्व है। यह नौ रूप हैं शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और माता सिद्धरात्रि। ये नौ रूपों में विभक्त हैं एवं नौ रूपों का अलग अलग महत्व एवं कहानियां हैं। ऐसी मान्यता है कि नवरात्रि में माता के सभी नौ रूपों का अपना अलग अलग महत्व है और माता के सभी रूपों की पूजा से अलग अलग फल प्राप्त होता है। नवरात्रि में माता दुर्गा के नौ रूपों की उपासना करने से माता प्रसन्न होती हैं और सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। शास्त्रों में मित्रों, माता को प्रसन्न करने के लिए विभिन्न उपाय बताए गए हैं। इन उपायों का पालन करके आप भी माता दुर्गा को प्रसन्न कर सकते हैं। यह उपाय करने से माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। वहीं मित्रों, इन उपायों का वर्णन श्रीदेविभागवत पुराण में भी दिया गया है। तो आइए मित्रों, वैदिक दृष्टिकोण से एवं वैदिक धर्म ग्रंथों के आधार पर जानते हैं कि नवरात्रि में कौन-कौन से वे सात उपाय हैं जिन्हें हम करके माता को प्रसन्न कर सकते हैं। तो मित्रों, इनमें से पहला उपाय है माता को अर्पित करें लाल रंग के फूल। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माँ दुर्गा को लाल रंग अति प्रिय है। माना जाता है कि माँ दुर्गा को लाल रंग अति प्रिय है। नवरात्रि पर माता दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए माता रानी को लाल रंग के फूल, चुनरी आदि अर्पित करना शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि माता को कमल का फूल भी अति प्रिय है, इसीलिए नवरात्रि में मित्रों देवी को कमल का फूल अर्पित करना भी शुभ माना जाता है। इससे घर में सुख समृद्धि आती है। मित्रों चलिए अब जानते हैं दूसरे उपाय को। मित्रों दूसरा उपाय है नवरात्रि में करें दुर्गा सप्तशती का पाठ। मित्रों यह वैदिक धर्म ग्रंथों के आधार पर प्रमाणिक है। मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि पर दुर्गा माता का सप्तशती का पाठ करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार दुर्गा माता सप्तशती का पाठ करने से माता प्रसन्न होती हैं और सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। मान्यताओं के अनुसार दुर्गा सप्तशती का पाठ बिना किसी त्रुटि के होना चाहिए, इसीलिए पाठ की समाप्ति पर माता रानी से अपनी भूल चूक की माफ़ी अवश्य मांग लेनी चाहिए। तो मित्रों अब जानते हैं तीसरे उपाय को। मित्रों तीसरा उपाय यह है कि नौ दिन तक खिलाएं गाय को रोटी। अर्थात मित्रों हिंदू धर्म में गाय को माँ का दर्जा दिया गया है। शास्त्रों में भी लिखा गया है कि गाय की सेवा करने से बहुत पुण्य मिलता है। वहीं मित्रों जानकारी के लिए बता दें, गौ माता के प्रत्येक सेवा कार्य में एवं प्रत्येक अंग में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। इसीलिए गाय को सनातन धर्म में बहुत ही पवित्र माता का दर्जा दिया गया है। कहा जाता है कि नवरात्रि के नौ दिनों तक रोटी खिलाने से माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं। इससे घर में सुख समृद्धि आती है और जीवन से सभी कष्ट समाप्त होते हैं। तो आइए मित्रों अब जानते हैं वैदिक दृष्टिकोण से नवरात्रि में माता दुर्गा को प्रसन्न करने का चौथा चमत्कारी उपाय। तो मित्रों यह चौथा चमत्कारी उपाय है कमल का पुष्प पर करें माता को विराजमान। अर्थात मित्रों कि माता के प्रतिमा को उनके छवि को आप कमल के पुष्प पर अवश्य विराजमान करें, क्योंकि यह चौथे चमत्कारी उपाय में सम्मिलित किया गया है। मान्यताओं के अनुसार कमल का पुष्प माता रानी को बहुत प्रिय है। नवरात्रि पर माँ दुर्गा की प्रतिमा को कमल के पुष्प पर विराजमान करके देवी की पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है। वहीं माना जाता है कि ऐसा करने से माता अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। तो मित्रों, आइए अब जानते हैं पांचवें चमत्कारी उपाय को, जिसे नवरात्रि में करने से माता दुर्गा अति प्रसन्न होती हैं। तो मित्रों, पांचवा उपाय है घर के बाहर बनाएं स्वास्तिक का निशान। अर्थात कि मित्रों, हिंदू धर्म में स्वास्तिक के चिन्ह का बहुत महत्व है। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के पहले दिन मंदिर में और घर के बाहर स्वास्तिक बनाने से नकारात्मक ऊर्जा, भूत प्रेत इत्यादि दूर होते हैं। ऐसा करने से माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में सुख शांति बनी रहती है। और मित्रों, सिर्फ प्रथम ही दिन नहीं अपितु आप किसी भी दिन नवरात्रि के दिन ये कार्य कर सकते हैं। और मित्रों, अब जानते हैं छठे उपाय को। तो मित्रों, वैदिक दृष्टिकोण के आधार पर छठा चमत्कारी उपाय ये है जिसे नवरात्रि में करने से आप माता को प्रसन्न कर सकते हैं। तो मित्रों, वह यह है कि माता को अर्पित करें कौड़ी, अर्थात कि पत्थरों की वह गुठलियां जिन्हें हम कौड़ी के नाम से जानते हैं, इन्हें माना जाता है कि अर्पित करने से हमारे सारे रोग कटते हैं। मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि में माँ दुर्गा को कौड़ी अर्पित करना बेहद शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि ऐसा करने से माता प्रसन्न होती हैं और सुख समृद्धि और वैभव का आशीर्वाद देती हैं। साथ ही साथ उन कौड़ियों को अर्पित करने से हमारे जन्म चक्र भी छूटते हैं, अर्थात कि हम इस संसार से हमारा उद्धार होता है और भवसागर से हम पार होते हैं और मृत्यु के बाद माता के धाम को प्राप्त होते हैं। तो मित्रों, वही सातवां चमत्कारी उपाय है जिसे नवरात्रि में करने से माता प्रसन्न होती हैं, वह यह है कि माता के सामने जलाएं अखंड ज्योति। मित्रों, आपने सुना ही होगा कि अखंड ज्योति का नवरात्रि में बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि नवरात्रि के प्रत्येक पूजा में इस अखंड ज्योति को अवश्य ही जलाया जाता है एवं भारत भूमि के पवित्र मंदिरों में भी ऐसा कार्य देखने को मिलता है। नवरात्रि में माँ दुर्गा के सामने अखंड ज्योति जलाने का बहुत बड़ा महत्व है। मान्यता है कि अखंड ज्योति जलाने से माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं एवं लक्ष्मी कृपा भी प्राप्त कराती हैं।
लेकिन मित्रों, इन सातों उपाय के साथ साथ आपको कुछ बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। वह बात यह है कि आप नवरात्रि के नौ दिनों के अंतर्गत कोई भी अपवित्र दूषित पदार्थ का सेवन न करें। जैसा कि मित्रों, माना जाता है कि नवरात्रि के नौ दिन हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र माने जाते हैं एवं माता दुर्गा के आराधना के लिए इन्हें बहुत ही शुभ क्षण माने जाते हैं। मित्रों, इन नौ दिन के अंतर्गत आप इन सात उपाय को करें, लेकिन साथ साथ ध्यान दें कि कोई भी अपवित्र एवं दूषित आहार आपके जिह्वा पर न स्पर्श हो, अर्थात कि जैसे प्याज, लहसुन, मांस आदि। वैसे तो मित्रों, हमारे सनातन धर्म में इन सब पदार्थों का सेवन करना मना है। अगर कोई व्यक्ति इन सब चीज़ों का सेवन करता है तो इन सात उपाय को करना बेकार है, क्योंकि इन सात उपाय का लाभ तभी होता है जब व्यक्ति पूर्ण रूप से तन और मन से स्वच्छ रहता है, तभी ये उपाय पूर्णतया काम करते हैं। और अगर मित्रों कोई भी व्यक्ति इन सब पदार्थों का सेवन करता भी है तो उन्हें इन नवरात्रि में नौ दिन इन पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए, ऐसा देवी भागवत पुराण में लिखा गया है। और साथ ही साथ यह भी बताया गया है कि कोई भी पाप युक्त कर्म इन नौ दिनों में किसी भी व्यक्ति के द्वारा नहीं होना चाहिए। अर्थात कि मित्रों, जैसे झूठ बोलना, निंदा करना, नशीली पदार्थ का सेवन करना, किसी को गाली देना इत्यादि कई प्रकार के अनैतिक कार्य हैं जिन्हें लोग नवरात्रि के इन नौ दिनों में करते हैं, इन्हें भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन उपायों का प्रयोग तभी सिद्ध होता है जब व्यक्ति पूर्ण रूप से अपने मन से स्वच्छ माता के श्रद्धा में लगा रहता है और साथ ही साथ अपने तन को भी स्वच्छ रखता है, तभी उसका मन भी पूर्णतया श्रद्धा भक्ति में लगता है। तो मित्रों, आशा करते हैं कि आज की यह जानकारी आप सभी लोगों को अच्छी लगी होगी, तो इसे अधिक से अधिक सनातन भक्तों पर पहुंचाएं। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। राधे राधे।